बुद मॉर्निंग बच्चों मैं मुकेस मैडम MLP International School राज़पुरा से बच्चों आज मैं करा रही हूँ कखशा दूसरी का पार्ट 3 शब्द और वाक्य सबसे पहले हम लिखेंगे 14 माई 2020 पेड़त दिन है गुरुवार पार्ट 3 शब्द और वाक्य विश्य हिंदी व्याक्राइब परस्न बरक का निमनलिखित परशनों के उत्तर दीजिए पहला परशन है शब्द किशे कहते हैं इसका उत्तर होगा वर्णो के एसे मेल को जिसका कोई अर्थ हो शब्द कहते हैं जैसे यहाँ पर 3 वर्णो को मिला गए है कम और लाकों तो यह बन गया कमल कमल एक फूल का नम होता है इसके बाद मटर मटर एक सब्जी का नम होता है तो ये दोनों सार्थक शब्द हैं इनका अर्थ निकल रहा है तो वरणों के ऐसे मेल को जिसका कोई अर्थ निकलता हो शब्द कहते हैं अगला प्रश्न है विकारी शब्द किसे कहते हैं। उत्तर होगा वाक्य में प्रियोग करने पर जिस शब्द का रूप बदल जाता है उसे विकारी शब्द कहते हैं। जैसे घोड़ा दोड़ता है। यदि हम इसका वचन बदलते हैं तब यह बनता है घोड़े दोड़ते हैं। तो वे शब्द जो वाक्य में प्रियोग करने पर जिनका रूप बदल जाता है वो विकारी शब्द कहलाते हैं। तो बच्चों मैंने यह अभ्यास कराया आपको यह आपको अपनी नोटबुक में सुन्दर राइटिंग में लिखने हैं और याद करने हैं। तो कल फिर मिलते हैं। तब तक के लिए धन्ने वाद है।